यूपी में NRC लागू होने की बात पर कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी का कहना है कि जरूरत पड़ने पर ऐसा किया जा सकता है, देश भर में लागू हो, लेकिन कब और किस कसौटी पर होना चाहिए ये जानने का सबका अधिकार है। उनसे खास बातचीत की हमारे सहयोगी रविकांत सिसोदिया ने।
असम के बाद BJP शासित दो और राज्य हरियाणा और उत्तर प्रदेश भी NRC लागू करने की प्रयास में इस पर बात करने के लिए हमारे साथ कांग्रेस में लोकसभा के नेता अधीर रंजन चौधरी से बात करते हैं। सर, अब असम के बाद हरियाणा के मुख्यमंत्री ने भी कहा है कि वहाँ NRC लागू करेंगे और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने भी इशारा किया कि जरूरत पड़ी तो उत्तर प्रदेश में लागू किया जाए।
हाँ, जरूरत पड़े तो हर जगह कर सकते हैं, लेकिन जरूरत कब पड़ेगा, किस कसौटी पे ये NRC होगा, ये सबको जानने का अधिकार है। क्योंकि ये हमें कुछ दिन पहले BJP पार्टी की हमारे अमित शाह जी कह रहे थे कि चालीस लाख घुसपैठिया को पकड़ा गया है, ये सारे धीमा का है, इसको निकाला जाएगा। लेकिन अभी असम की जो BJP सरकार और खुद BJP के नेता सारे कह रहे हैं कि ये असम की जो NRC ये सही नहीं हुआ, ये नाराजगी जता रहे हैं, गाली गलौज कर रहे हैं कोऑर्डिनेटर को, जिन्हों जिनको सुप्रीम कोर्ट में वहाँ तैनात किया था। तो ये NRC को लेकर घुसपैठिया निकलना और घुसपैठिया को लेकर ये सरकार को क्या करना चाहिए, सरकार को तय करना है और लोगों को बोलना भी चाहिए। क्योंकि ये सरकार जब जाते हैं बांग्लादेश में, सरकार की रक्षा मंत्री, सरकार के विदेश मंत्री, वो वहाँ जाके कहते हैं कि हम कोई घुसपैठिया को बांग्लादेश नहीं भेजेंगे। तो ये घुसपैठिया अगर निकाला जाए, अगर पाया जाए तो कहाँ भेजेंगे, कब भेजेंगे, कैसे भेजेंगे और कौन-कौन देश इसमें राजी हुए हैं, ये सब हमें जानकारी लेना चाहिए। नहीं तो ये से सियासत गरमाने की ये सारे कवायद सही नहीं है।
आप ये मानते हैं कि पॉलिटिकल स्टंट है सिर्फ?
ये सही, देखिए NRC कीजिए, हमें भी जानना, जानने का अधिकार है कि कितना विदेशी जबरदस्ती छुपे हुए हमारा देश में शामिल हुए हैं, हमें भी जानने का शौक है।
से बातचीत करने के लिए शुक्रिया। अब जर्नलिस्ट मुकेश के साथ रविकांत, न्यूज़ नेशन, दिल्ली।